ओम नमः शिवाय। दोस्तों, ज्योतिष मान्यता के अनुसार बारह राशियों में से पांच राशियां ऐसी होती है जिन पर माँ लक्ष्मी और शुक्रदेव की कृपा बनी रहती है, बशर्त कि वे किसी बुरे कर्म में लिप्त नहीं रहते, साफ सफाई का ध्यान रखते और महिलाओं का सम्मान करते हैं। ऐसे में इन पांच राशियों के जातक खूब धन दौलत, मान सम्मान और पद प्रतिष्ठा प्राप्त करते हैं। तो जिन पांच राशियों पर माँ लक्ष्मी प्रसन्न रहती है, इनमें से सबसे पहली राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि के स्वामी शुक्र है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इन राशि वालों पर हमेशा माँ लक्ष्मी की कृपा रहती है। इन्हें भाग्य का हमेशा साथ मिलता है। वृषभ राशि वालों को कम प्रयासों में ही सफलता मिलने के योग भी बनते हैं। इन्हें कभी आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता है और माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहती है। दूसरी जो राशि है जिस पर माँ लक्ष्मी प्रसन्न रहती है वो है कर्क राशि। कर्क राशि वालों का स्वामी चंद्र है। इनके जीवन में भी सुख सुविधाओं, धन समृद्धि की कमी नहीं रहती है। तीसरी जो राशि है जिन पर माँ लक्ष्मी प्रसन्न रहती है वो है सिंह राशि। सिंह राशि वालों का स्वामी सूर्य होता है। इन्हें भी किसी भी प्रकार की आर्थिक परेशानी नहीं आती है। यदि ये अपने क्रोध को काबू में रखे तो जीवन में हर तरह की सुख सुविधाओं का लाभ उठाते हैं और ये मेहनती होने के साथ ही सफल भी होते हैं। चौथी जो राशि है जिस पर माँ लक्ष्मी प्रसन्न रहती है वो है तुला राशि। तुला राशि के स्वामी भी शुक्र है। शुक्रवार माता लक्ष्मी का वार है। जिसकी कुंडली में शुक्र ग्रह मजबूत रहता है उसको किसी भी प्रकार से धन समृद्धि और सुख शांति की कमी नहीं रहती है। उन्हें भाग्य का हमेशा साथ मिलता रहता है। माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहती है। पांचवी जो राशि है जिस पर माँ लक्ष्मी प्रसन्न रहती है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक भी आर्थिक रूप से मजबूत होते हैं। ये भी किस्मत के धनी होते हैं, परंतु कई बार ये अपने कर्मों से ही अपनी किस्मत को खराब कर लेते हैं। इनमें मंगल का प्रभाव होने के कारण ये जिद्दी होते हैं। यदि ये विनम्र बने रहे तो माता लक्ष्मी की कृपा से जीवन में किसी भी प्रकार का दुख नहीं होता है। धन्यवाद।